Hello friends, welcome to my channel StudywithShruti. So आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे फंक्शन ऑफ नर्स की एक नर्स के क्या क्या फंक्शंस होते हैं। तो जैसे कि हमें पता है कि जो एक प्रोफेशनल नर्स होती है वो सिर्फ प्लानिंग के लिए नहीं बल्कि जो सपोर्ट प्रोवाइड करना होता है, नर्सिंग केयर देनी होती है पीपल को जिसको नीड होती है नर्सिंग केयर की, वो सारी किस में आती हैं, वो सब किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, एक प्रोफेशनल नर्स की होती हैं। ये सर्विसेज वो सिर्फ हॉस्पिटल में नहीं लेकिन बहुत सारी ऐसी मल्टीपल सेटिंग्स होती हैं जहाँ पे वो देती हैं। तो इसके बाद हम देखते हैं कि फंक्शंस क्या-क्या होते हैं एक नर्स के। तो सबसे पहले आता है केयर गिवर। केयर गिवर में क्या होता है कि नर्स जो है वो पेशेंट को असिस्ट करती है, उसको देखती है फिजिकली, साइकोलॉजिकली और उसको जो है केयर प्रोवाइड करती है, डायरेक्ट केयर। और इसमें क्या होता है कि पेशेंट का वेलफेयर होता है, पेशेंट को अच्छा करने के लिए, उसको ठीक करने के लिए जो है नर्स उसकी केयर करती है। उसके बाद आता है काउंसलर। काउंसलर में क्या होता है कि जो पेशेंट होता है, नर्स पेशेंट की हेल्प करती है रिकॉग्नाइज करने में कि इसको क्या प्रॉब्लम है, क्या उसकी स्ट्रेसफुल साइकोलॉजिकल या सोशल प्रॉब्लम है, क्या उसकी इंटरपर्सनल रिलेशनशिप जो है फिर इस्टेब्लिश करती है पेशेंट की ग्रोथ में, उसको कंट्रीब्यूट करती है, उसको इमोशनली स्ट्रॉन्ग बनाती है, उसकी जो भी साइकोलॉजिकल या इंटेलेक्चुअल जो भी प्रॉब्लम्स होती हैं वो उसमें कंट्रीब्यूशन करने में हेल्प करती है और उसको क्या करती है, स्ट्रॉन्ग बनाती है और उसको उसकी प्रॉब्लम रिकॉग्नाइज करके उसको ठीक करने की कोशिश करती है। उसके बाद आता है clinical and ethical decision making, यानी कि नर्स क्या है वो एक्ट करती है क्लिनिकल या एथिकल डिसीजन मेकर का। क्या करती है वो इसमें कि वो वर्क करती है जो भी पेशेंट के राइट होते हैं उनको प्रोटेक्ट करती है, उनके बेनिफिट्स जो है पेशेंट को बताती है और समझाती है, पेशेंट को भी और उसकी फैमिली को भी। उसके बाद आता है क्लिनिकल एडवोकेट। इसमें क्या होता है कि नर्स जो है पेशेंट के राइट्स को प्रोटेक्ट करती है। उसमें क्या होता है कि उसमें कंसर्न भी छुपी होती है और उन एक्शंस के बिहाफ पे पेशेंट में चेंज भी बहुत ज़्यादा आता है। उसके बाद आता है केस मैनेजर। केस मैनेजर इसमें क्या होता है कि केस को कैसे मैनेज किया जाता है, जैसे कि मेडिकल केयर टेकर्स होते हैं वो डिसाइड करते हैं, ऑर्गेनाइज करते हैं, एक्सरसाइजेज होते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, एलोकेट एसेट्स होते हैं, वो सबको प्लान करना, प्रॉपर गाइडेंस देना, स्टाफ को मैनेज करना, पूरी स्क्रीन जो एक्टिविटी स्क्रीन होती है पूरी कि हाँ ये एक्टिविटी है उसके बाद ये है, और अगर कोई अच्छा कर रहा है तो उसको प्राइज़ देना, डिसेंटली वे में उसको जो है आगे प्रमोट करना कि यार यू आर डूइंग गुड, और पूरा जो स्टाफ है या जो भी ऑर्गेनाइजेशन है जो भी डिपेंडिंग सिचुएशन के लिए अप्रोप्रिएट है वो सब देखना किसका काम होता है, केस मैनेजर का। उसके बाद आता है कंफर्टर। ये वो नर्स होती है जो प्रमोट करती है कंफर्ट को पेशेंट के, फैमिली के, जब भी जो टाइम पीरियड होता है केयर देने का उसके साथ। यानी कि एक नर्स है वो पेशेंट को केयर दे रही है तो वो पेशेंट को फील कराए कि हाँ आप कंफर्टेबल ठीक करो, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी इस प्रोसीजर से या इन मेडिकेशन से, और ये आपके लिए बिल्कुल सेफ़ है। तो वो जो पेशेंट को और उसकी फैमिली को फील कराना होता है वो होता है कंफर्टर। कंफर्टर का काम होता है। फिर आता है रिहेबिलिटेशन। ये वो नर्स होती हैं जो इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं हेल्थ को रिस्टोर करने में पेशेंट की, और ये जो नर्स होती हैं वो पेशेंट के साथ ही काम करना शुरू करती हैं, मतलब the nurse works with the patient. Patient की भी इसमें होता है कि हाँ पेशेंट भी खुद को ठीक करना चाहता है और नर्स भी, तो इसमें क्या होता है कि वो रिगेन कर पाते हैं हेल्थ स्टेटस को।
उसके बाद आता है कम्युनिकेटर। कम्युनिकेटर जो नर्स सपोर्ट प्रोवाइड कराती है पेशेंट को हेल्थ केयर टीम के साथ, पूरी टीम और कम्युनिटी को जो से जो सपोर्ट चाहिए होता है उसके लिए। और कम्युनिकेटर में क्या होता है कि कई बार ऐसा होता है ना कि हमें कोई लैंग्वेज नहीं आती और वो किसी और को आती है, तो उसको हम एज अ कम्युनिकेटर भी यूज़ करते हैं, तो वो चीज़ भी। उसके बाद टीचर, टीचर का भी रोल प्ले करती है क्योंकि हमें पेशेंट को बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो सिखानी होती हैं, बहुत सारी ऐसी टेक्निक स्किल्स नॉलेज होती है जो पेशेंट को पता होनी चाहिए, तो वो जो हम उसको सिखाते हैं, उनको गाइड करते हैं, तो वो एज अ टीचर भी जो है नर्स काम करती है। उसके बाद आता है रिसर्चर। रिसर्चर क्या होते हैं, ये वो नर्स होते हैं जो पार्टिसिपेट करते हैं आगे और रिसर्च करने के लिए प्रॉब्लम्स को या फिर साइंटिफिक इन्वेस्टिगेशंस के लिए। क्योंकि ये बात तो हमने बहुत बार पढ़ा है, सुना है कि जो भी नर्स काम करती है, जो भी वो प्रोसीजर करेगी, वो एक रिसर्च बेस्ड होना चाहिए। तो वो रिसर्च भी तो कोई करेगा ना, तो इसलिए रिसर्चर का भी रोल होता है नर्स में। और एट लास्ट आता है लीडर। एक नर्स के अंदर जो है लीडरशिप की क्वालिटीज़ होनी ही होनी चाहिए, क्योंकि कैसे वो पेशेंट को ठीक करेगी, कैसे वो उसको अपनी बातों में, मतलब लीडर का क्या काम होता है कि हाँ उससे सब जो है सहमत हों, वो जो कह रहा है वो सब माने समझे उस चीज़ को, तो ये चीज़ बहुत नेसेसरी होती है। तो नर्स को भी अपने पूरे स्टाफ को सपोर्ट करना होता है, अपने जो भी वर्क फैकल्टीज़ हैं उनको सबको बजटरी में देखना होता है, जो भी यूनिट है उसको प्रॉपर ऑर्गेनाइजेशन में रखना होता है, इवन पेशेंट को भी जो है ध्यान से देख के उसको समझाना होता है। तो एज अ लीडर वाली क्वालिटी भी जो है नर्स में होनी चाहिए।